अस्सलाम वालेकुम and welcome to Wild Rush. आज की वीडियो जो है स्पेशली स्पेशली बर्ड्स लवर के लिए होने वाली है, नेचर लवर के लिए होने वाली है। हम में से ज़्यादातर लोग अक्सर लोग कहते हैं कि मैं बर्ड्स लवर हूँ, मैं नेचर लवर हूँ। अगर आप खुद को चेक करना चाहते हैं कि वाकई में आपका नेचर के साथ और नेचर का आपके साथ किस तरह का ताल्लुक है, तो आप देखें कि आपके घर में रोज़ाना कितने बर्ड्स आते हैं। अगर तो आते हैं तो वाकई में आप एक बर्ड लवर हैं, नेचर लवर हैं। अगर नहीं आते तो ज़रूरत है नाराज़ बर्ड्स को, नाराज़ परिंदों को घर बुलाने की। तो किस तरह से हम नाराज़ बर्ड्स को, नाराज़ परिंदों को अपने घर बुला सकते हैं, उनको मना सकते हैं एक खूबसूरत सा घर देके। तो अभी आप सिंपल, इंटरेक्टिव और इफेक्टिव सा जो नेस्ट देख रहे हैं, इसको मैंने वाइल्ड नेस्ट का नाम दिया है। इसको बनाने का तरीका बहुत ही आसान है, बहुत ही सस्ते में ये बना है। मैं आपको बताऊं कि मैंने 26 इस तरह के घोंसले लगाए थे, जिनमें से 17 में बर्ड्स ने जो है उनको एक्सेप्ट कर लिया है और उसमें रह रहे हैं। तो इसको जो है बनाने में हर चीज़ का ख्याल रखा गया है, तेज़ धूप का, तेज़ बारिशों का, हवाओं का ख्याल रखा गया है। तो आज की इस वीडियो में हम किसी चीज़ को पकड़ने नहीं वाले, बल्कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से हम एक खूबसूरत इंटरेक्टिव सा जो है सिंपल नेस्ट बना सकते हैं, जिसको हर बर्ड जो है छोटा बर्ड एक्सेप्ट करेगा। तो वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, बने रहेगा मेरे साथ और देखते रहेगा Wild Rush. तो इस तरह का घोंसला बनाने के लिए हमें कुछ इस तरह की चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। मैं आपको बताऊं कि ये है प्लास्टिक का डब्बा, प्लास्टिक का बॉक्स, जो कि आपके घर में आसानी के साथ मिल सकता है। अगर आप मार्केट से लेते हैं तो आपको 40 से 50 रुपए की रेंज में मिल सकता है। ज़्यादातर ये होता है कि लोग समझते हैं कि प्लास्टिक के घोंसले में नेस्ट नहीं बनाना चाहिए क्योंकि वो गर्म हो जाता है, हीट अप हो जाता है। तो बिल्कुल ऐसा ही होता है, लेकिन हमने इसको डिज़ाइन ही, हमने इसकी आर्टिशन ही कुछ इस तरह से करनी है कि गर्मियों में बिल्कुल ठंडा होगा और सर्दियों में बिल्कुल गर्म होगा। तो इस तरह से हम कुछ इसकी आर्टिशन करेंगे। उसके बाद हमें चाहिए एक Garman White Glue, जिसको ग्लू कहते हैं। ये मैंने जो है सत्तर रुपये का पैकेट जो है लिया है ये। और इस तरह का कुछ लकड़ी का कुछ बूरा, जो कि अगर आप लकड़ी वाली दुकान पर जाते हैं तो इतना सा मेरे ख्याल से आपको वो ऐसे ही दे देंगे। तो मैंने ऐसे ही लिया है। और इसके साथ ही कुछ बारीक जो है बूरा ये लिया मैंने। और घर में कुछ पड़ा हुआ ज़ाया हुआ एक्स्ट्रा झाड़ू, ये मैंने अपने झाड़ू जो है झाड़ू से निकाल के ले आया हूँ मैं। और कुछ इस तरह का काना जिसको कॉमन रीड कहते हैं, छोटी सी लकड़ी का पीस। तो अभी घोंसला बनाने का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट होने लगा है। मैं आपको बताऊं, आज जो घोंसला बन रहा है ये कॉमन स्पैरो, हाउस स्पैरोज के लिए हो सकता है, मैना के लिए हो सकता है, डव के लिए हो सकता है। आप जब भी छोटे बर्ड्स के लिए नेस्ट बनाने लगे तो आपने कोशिश करना है कि बॉक्स का साइज़, नेस्ट का साइज़ जो है आठ इंच के करीब हो। आप सवा दो लीटर की प्लास्टिक की बोतल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तरीकाकार यही होगा कि हमने किस तरह से बॉक्स में ज़्यादा ओवर हीट नहीं होने देना। तो मैं कोशिश करूंगा कि जितनी हो सके वीडियो को शॉर्ट बनाऊं, बीच बीच में मैं वीडियो को जो है फास्ट भी करता रहूँगा। वीडियो ज़्यादा लेंथ ही ना हो, इस वजह से मैंने पहले से इसकी एंट्री जो है वो घर से काट कट करके लाया हूँ।
साइडों से मैंने 10 से 12 के करीब जो है इसमें छोटे छोटे से होल करके रखे हुए हैं, सुराख करके रखे हुए हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इस जर्मन ग्लू को हम इस बॉक्स की हर तरफ जो है लगा देंगे। नॉर्मली क्या होता है कि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन जो होते हैं, जो बर्ड्स के ऊपर काम कर रहे होते हैं, जो बर्ड्स लवर होते हैं, वो इस तरह का घोंसला सेलेक्ट करते हैं जो कि हमें बहुत खूबसूरत लगता हो, जो कि कलरफुल हो। और लेकिन मैं आपको बताऊं कि वो बर्ड्स के लिए इफेक्टिव नहीं होता, बर्ड्स उसको सेलेक्ट नहीं करते, एक्सेप्ट नहीं करते। तो हम जो है इसका आउटिंग के साथ साथ इसकी इंटीरियर जो है वो भी अच्छा बनाएंगे, ताकि एक बार जो बर्ड यहाँ पे आए, इसके अंदर आए, वो उसको फ़ौरन ही एक्सेप्ट कर ले, ताकि उसके लिए वो नेचुरल हैबिटेट लगे। तो अभी हम जो है इसके अंदर जर्मन ग्लू लगा देंगे। तो ये देखें, आ, मैंने इस बॉक्स के अंदर हर तरफ जो है वो Garman White Glue लगा दी है। तो सबसे पहले हम जो है लकड़ी का बारीक पाउडर जो है इसके अंदर लगाएंगे और उसके बाद ये मोटे वाला ऐसे ही फेंक देना है। और क्या होगा, ढक्कन को बंद करके सामने वाले एंट्री पे हाथ रख के ऐसे घुमाना है, तो ये खुद ही इसके अंदर चिपक जाएगा। तो ये देखें किस तरह से हमारा बूरा जो है डब्बे के अंदर चिपक चुका है, जुड़ चुका है। तो जैसे ही बर्ड क्यों आएगा उसको बिल्कुल उसका जो है नेचुरल हैबिटेट लगेगा, सही है। तो अब इसका दूसरा स्टेप जो है, हम इसको थोड़ा सा धूप में रख देंगे ताकि ये थोड़ा सा और मजबूत हो जाए। तो अभी पाँच मिनट से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, ये तकरीबन सूख चुका है। तो अभी आते हैं स्टेप नंबर टू की तरफ। अभी हम ये Garman White Glue जो है ये इसके ऊपर लगाएंगे। ये आ गया यहाँ पे। आप इस जर्मन ग्लू से पाँच से छः जो है नेस्ट बना सकते हैं। आपने ये नहीं करनी कि आपने एक जो है पैकेट ही एक के ऊपर लगा देना है। तो अभी ये देखिए, मैंने फ्रंट साइड पे, राइट साइड पे और लेफ़्ट साइड पे जो है मैंने जो है ग्लू लगा दी है। बैक साइड पे हम नहीं लगाएंगे क्योंकि बैक साइड पे हमने जहाँ पे लगाना है तो इस वजह से हमें वहाँ पे ग्लू की ज़रूरत नहीं है। तो अब आने वाला है हमारा थोड़ा सा फाइनल स्टेप। आप ये झाड़ू ले सकते हैं। आपने कोशिश करनी है कि जिस एरिया में आप रहते हैं, आपके एरिया में जिस तरह की झाड़ियाँ हैं, आपने वो झाड़ियों के तिनके ले सकते हैं। आप झाड़ू भी ले सकते हैं, सही है। तो मैंने यहाँ पे झाड़ू इस्तेमाल किया है। मैं अब क्या करूँगा कि मैं जिस जगह पे ग्लू नहीं लगी हमारी उसको मैं रखूँगा नीचे और इन तिनकों से क्या होगा या जो भी मटेरियल आप इसके ऊपर यूज़ करेंगे उनसे क्या होगा कि वो तिनके जो है ज़्यादा गर्मी को अंदर नहीं जाने देंगे, हमारा प्लास्टिक का जो डब्बा होगा वो ज़्यादा गर्म नहीं होगा, तो अंदर का टेम्परेचर जो है वो बिल्कुल नॉर्मल रहेगा। आपने कोशिश करनी है कि आपके तिनके जो है ये बिल्कुल डब्बे के एंड जो है कॉर्नर पे ना रहें या थोड़ा सा नीचे हों। तो ये लें जी, ये तकरीबन हमारी एक साइड जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। अब इसी तरह से हम जो है अपनी बाकी की साइडों को कवर करेंगे। हम एक तिनके के ऊपर जो है लकड़ी के टुकड़े के ऊपर ये ग्लू लगा के यहाँ पे चिपका देंगे ताकि बर्ड को यहाँ पे बैठने में, बैलेंस करने में आसानी हो। तो सूखने के बाद हमारा नेस्ट जो है कुछ इस तरह सा बन जाएगा। ये देखें, बाहर से बिल्कुल नेचुरल हैबिटेट की तरह और अंदर से अगर मैं आपको अंदर से दिखाऊं, बर्ड आएगा उसको लगेगा कि जैसे उसने किसी दरख्त में अपना घोंसला बनाया है। और अगर मैं आपको इसका बाहर की लुक दिखाऊं तो आप देखें कि ये हमने उसके बैलेंस के लिए कि जैसे वो इंटर होगा उसको बैलेंस करने के लिए हमने यहाँ पे जो लकड़ी लगाई थी वो भी बिल्कुल सूख चुकी है। तो इसको जैसे मर्ज़ी लगाएं, जैसे मर्ज़ी गिरे, इसको कुछ नहीं होगा। ये बहुत ही मजबूत बन चुका है। आ, इसके जो बाहर के तिनके हैं ज़्यादा डब्बे को जो है हीटअप नहीं होने देंगे। और हमने जो सुराख किए थे वो जो है उसमें हवा की एक रवानगी रहेगी, बैलेंस रहेगा हवा का, ठंड का, नमी का। तो इसका ढक्कन जो है वो मैं आपको दिखाऊं कि मैंने इसके ढक्कन के ऊपर तीन बड़े बड़े सुराख कर दिए थे। तो हम इसके ढक्कन को भी कवर कर सकते हैं कपड़े से आ, या इसके ऊपर भी हम ग्लू लगा के तिनके लगा सकते हैं। तो पीछे मैंने इसको जो है दीवार के साथ या किसी और चीज़ के साथ लगाने के लिए मैंने इसके दो सुराख किए हैं। हम कील इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी हुक इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आखिर में आपने क्या करना है कि इसके अंदर जो है आपने ये बूरा जो है ये डाल देना है। आप पक्की मिट्टी जो है जिसको हम चीकनी मिट्टी हमारी ज़बान में कहते हैं वो भी डाल सकते हैं। आप लकड़ी को इस्तेमाल करते हुए जो है वो बना सकते हैं, डाल सकते हैं ताकि इसका वज़न रहे और जो है काफ़ी भारी भारी रहे, हवा आए तो ये ज़्यादा हिले ना। तो इसमें मैंने जो है मिट्टी डाल दी है और इसके ऊपर ढक्कन बंद कर देना है। तो ये ले जी, ये हमारे कैमोफ्लेज जो है नेस्ट तैयार हो चुका है जिसको बर्ड हर सूरत पे एक्सेप्ट करेंगे क्योंकि ये उसके जो है नेचुरल हैबिटेट के मुताबिक बनाया गया है। तो उम्मीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। ज़्यादा लेंथ ही मैंने कोशिश की है ना बने। तो बर्ड्स के ऊपर मैं इसलिए वीडियो नहीं बना रहा क्योंकि अभी बर्ड्स का ब्रीडिंग सीजन चल रहा है। तो जल्द ही मैं इंशाल्लाह आने वाली वीडियो में आपसे मिलूंगा किसी और एनिमल, रेप्टाइल, बर्ड के साथ। देखते रहेगा Wild Rush.